आज मुख्यमांत्री साहब ने अनौस्मेंट किया है कि विगाद समभा में जो डेडिस प्रसंजर होंगी उनको 50% की प्रटोथी की गई कि बहुत ही एक अच्छा फैसला और फैसले दा सानू सारा नू स्वाक्त करना चाहिए और सियंसा हमेशें पर्याब वास्ते बड़े की रहें देने कुछ अच्छी पर्याब वास्ते बहुत हैं तो क्या लग रहा है कि पंजाब में किस तरह की स्थिती है किया जाना जाता हूं कि पूरे वार्ड में 67 कंट्री में अब तक करोना वैर्स आ चुका है और हमारे दिली में भी पांच पेशन्ट इसके पाए गए हैं पर लेकिन पंजाब में अब तक जितने भी प्रसंजर बहार से ट्रेवल करके आए हैं वो सब का मेंने मेडिकल चैक हैं लेकर फिर भी हमारी सरकार ने कल परकॉशन के लिए अलाट जारी कर दिया है कि उनको सभी हस्पिलों को हमने बोला कि आप अपनी जो टीम में हमेशा प्रप्यार रखें किया जो जो भी परकॉशन लेनी पड़ेगी उसके जरूरत पड़ेगी हो हमको हादर होनी करतारपूर साब में किस तरह की व्यवस्ता की है कि पंजाब इंटर नहीं देखो बात ऐसे है कि वैसे हर बॉर्डर पर हमारी की टीम पॉइंट है और हम यह वी रिक्वेस्ट करेंगे जो हमारे जितने सर्दालू वहां जा रहे हैं उनको करेंगे आप थोड़ा इसका पंजाब जादा इनरी भी है वो सारे वाई आते जाते हैं तो उससे डर लगता है पर लेकर अभी तक पंजाब है बासा को छीटा इस तरह से इरान एरलाइन ने पाकिस्तान में अपनी जो एरलाइन बंद कर दी हैं तो क्या लग रहा है कि कही ना कही जो सेंटर गॉवर्मे उनको सब को हम जिर्क रिक्वेस्ट करें वो माता हैं क्योंकि ऐसे एक अहलात काफी खराब है लेकिन फिर भी हमारी जो मेडिकल टीम है वो सब तयार है बिल्कु जारी कर देते हैं बहुत पहले कर दो होला महला में क्योंकि जो राश है बहुत ज्यादा होता है देश प्द कर देश से वो लोग आ रहे हैं बेक्यादा जो जेतने हमारे अरपोर्ट चाहिव डिली का रिपोर्ट हो चाहिए पंजाब का हो अमरसर का हो चाहिव महाले का हो और जितने अर दिली एरपोर्ट पे लोग लेंड करते हैं उनको बगह बेदा हम आइसुलेशन देखते प्द कोई परालों दो नहीं ने तो होस्ट लेगे जादा नहीं उसे घर पर अश्विस करते हैं तो वह कोई काम खराब रहा हुआ भी नजर रखी जाए मिलों को रखी जाए कि तो रखी जाए कि अच्छी जार मेरे उपर जी जनी